Hello students, V double I C में अमित कुमार सोनी स्वागत करता हूं। दोस्तों, चैनल को तुरंत सब्सक्राइब कर लें, अधिक से अधिक शेयर करें, लाइक करें, बेल आइकन पर प्रेस कर दें, जिससे कि नोटिफिकेशन के माध्यम से जो भी नई वीडियोस आती हैं उनकी जानकारी आपको समय-समय पर मिलती रहे। दोस्तों, जैसा कि हम जानते हैं कि इस समय पूरा देश जो है कोरोना वायरस के प्रकोप से ग्रस्त है और बहुत ही भयावह स्थिति से गुजर रहा है। न केवल नेशनल लेवल पर बल्कि इंटरनेशनल लेवल पर भी इसका प्रकोप देखने को मिल रहा है और इसकी भयावहता पूरे संसार में नजर आ रही है। इस भयावहता और इस प्रकोप का प्रभाव न केवल देश पर, इंटरनेशनल लेवल पर और हमारी सामाजिक प्रक्रियाओं पर भी पड़ रहा है। तो इसी के संबंध में एक समाचार है कि शिक्षा विभाग का जो प्रोसेस चल रही है इस समय शिक्षक भर्ती वर्ग एक और दो की, चाहे वो लोक शिक्षण संचालनालय की भर्ती हो, चाहे वो आदिम जाति कल्याण विभाग की भर्ती हो, वहाँ पर कुछ संशोधन किए गए हैं और ये संशोधन निश्चित रूप से होना अनिवार्य थे। और जैसा कि स्पष्ट था कि यहाँ पर डेट निश्चित रूप से बढ़ जाएंगी, क्योंकि जब तक कोरोना के प्रभाव से मुक्ति नहीं मिल जाती और सामान्य जनजीवन नहीं हो जाता तब तक इन भर्ती प्रक्रियाओं पर निश्चित रूप से प्रश्न चिन्ह लगा रहेगा। तो दोस्तों, इसी के संबंध में दो न्यूज़ हैं और एक न्यूज़ है लोक शिक्षण संचालनालय के संबंध में और दूसरी है जनजातीय विभाग की सत्यापन संबंधी डेट्स में, जो कि इस समय बदल दी गई हैं। तो आइए जानते हैं क्या-क्या है। तो पहले बात कर लेते हैं लोक शिक्षण संचालनालय की भर्ती प्रक्रियाओं में बदली हुई दिनांक की। जैसा कि आप सब देख सकते हैं, इसकी हेडिंग जैसे कि दिखाई दे रहा है, मध्य प्रदेश शिक्षक काउंसलिंग प्रक्रिया स्थित, और ये न्यूज़ है लोक शिक्षण संचालनालय की। इसमें हाल ही में एक बहुत बड़ा अपडेट होकर के सामने आया है और वो है काउंसलिंग यानी कि दस्तावेजों के सत्यापन की तिथि में परिवर्तन। वो मैं न्यूज़ पढ़कर के आप लोगों को बता देता हूं कि उच्च माध्यमिक शिक्षक के अभ्यर्थियों के दस्तावेजों के सत्यापन की प्रक्रिया अब दिनांक 1 अप्रैल से जो स्टार्ट होने वाली थी वह 20 अप्रैल से प्रारंभ होगी। माध्यमिक शिक्षकों के अभ्यर्थियों के लिए भी डॉक्यूमेंट अपलोड, विद्यालय चयन तथा सत्यापन के निर्धारण भी 25 अप्रैल से ही प्रारंभ किए जाएंगे। 23 मार्च को उच्च माध्यमिक तथा माध्यमिक शिक्षक की नियुक्ति से संबंधित होने वाली एक जो वीडियो कॉन्फ्रेंसिंग होने वाली थी, जिसमें कि विभिन्न प्रकार की समस्याओं का निराकरण किया जाना था, वो भी स्थगित की जा रही है इस कोरोना वायरस के प्रकोप के कारण। अब नई तिथि की सूचना पोर्टल पर अलग से दे दी जाएगी। तो आयुक्त और लोक शिक्षण श्रीमती जयश्री कियावत ने इस संबंध में निर्देश जारी किए हैं कि प्राथमिक शिक्षक पात्रता परीक्षा 2020 की परीक्षा तिथि 25 अप्रैल निर्धारित की गई थी, लेकिन प्रदेश और देश में कोरोना वायरस के प्रकोप से अन्य परीक्षा को भी रोक दिया गया है। इसलिए ऐसा अब अंदाजा लगाया जा रहा है कि प्राथमिक पात्रता परीक्षा की तिथि भी peb द्वारा बढ़ाई जा सकती है, लेकिन अभी इस संबंध में कोई तिथि निश्चित नहीं है, डेट निश्चित नहीं की गई है। तो देख सकते हैं दोस्तों कि कितना जबरदस्त प्रभाव इस शिक्षा विभाग की डेट पर भी पड़ा है। सत्यापन की तिथि भी चेंज कर दी गई है। वर्ग तीन की परीक्षाओं पर भी स्थगन आ चुका है और इसकी डेट अभी क्लियर नहीं है। हालाँकि वो डेट पता लग जाएगी, इसलिए चिंता की कोई बात नहीं है। एग्जाम तो होगा, सब लोग अपनी अपनी तैयारी सुचारू रूप से जारी रखें। और दोस्तों दूसरी न्यूज़ बहुत ही इंपॉर्टेंट है और वो है आदिम जाति विभाग द्वारा सत्यापन की डेट में परिवर्तन। हम जानते हैं कि शिक्षक भर्ती प्रक्रिया वर्ग एक में आदिम जाति विभाग ने अपनी इस पोर्टल पर पूरी डिटेल जारी कर दी थी, नोटिफिकेशन जारी कर दिया था, लेकिन वर्ग दो की अभी तक उन्होंने जारी नहीं किया है। रोस्टर बनकर के तैयार हो चुका है और कोरोना वायरस के प्रकोप की वजह से ही निश्चित रूप से इसमें देर हो रही है। लेकिन उससे संबंधित भी एक न्यूज़ है जो कि वर्ग एक से रिलेटेड है, क्योंकि यहाँ पर 2220 पदों पर लोक शिक्षण संचालनालय के बाद में जनजाति विभाग भर्ती करने जा रहा है वर्ग एक की, और उसका भी पूरा शेड्यूल उन्होंने अपने पोर्टल पर जारी कर दिया है। तो उससे संबंध में क्या है महत्वपूर्ण न्यूज़, मैं आप लोगों को अभी इसमें पढ़ करके बता देता हूं। जैसा कि आप सब लोगों को दिखाई दे रहा है कि आदिम जाति कल्याण विभाग में 26 मार्च को जारी होगी चयनित उम्मीदवारों की प्रोविजनल लिस्ट। इसके संबंध में न्यूज है कि आदिम जाति कल्याण विभाग द्वारा उच्च माध्यमिक शिक्षक के खाली पदों पर भर्ती के लिए ऑनलाइन काउंसलिंग प्रक्रिया आयोजित की जा रही है। पहले राउंड की इस प्रक्रिया में पीबी द्वारा आयोजित उच्च माध्यमिक शिक्षक पात्रता परीक्षा 2018 में क्वालिफाई करने वाले अनारक्षित वर्ग उम्मीदवारों को ईडब्ल्यूएस श्रेणी के तहत 10% आरक्षण देने की प्रक्रिया पूरी हो चुकी है। अब 26 मार्च को उम्मीदवारों की पहले राउंड में चयनित उम्मीदवारों की प्रोविजनल लिस्ट और वेटिंग लिस्ट जारी की जाएगी और उसके बाद में उम्मीदवारों को 30 मार्च से 15 अप्रैल तक काउंसलिंग पोर्टल पर दस्तावेज अपलोड करने होंगे। उन्हें पोस्टिंग के लिए स्कूलों का विकल्प भी देना होगा। तो ये पूरी डिटेल जैसा कि दिखाई दे रही है, आपको न्यूज़पेपर में भी दिया हुआ है, सभी प्रकार के न्यूज़पेपर में भी ये डिटेल है। तो पहले राउंड की काउंसलिंग में विभाग ने 77 विशिष्ट स्कूलों के खाली पदों पर चयन के लिए चुना है, क्योंकि इसमें दो राउंड लगेंगे। पहले राउंड में 77 विशिष्ट हैं और उसके बाद में शेष बचे हुए स्कूलों पर काउंसलिंग प्रक्रिया की जाएगी। तो माध्यमिक शिक्षक के 2220 पदों पर इस समय भर्ती की जाना है। यदि कोई भी नियमों से संबंधित अधिक जानकारी चाहते हैं तो हम जो वेबसाइट दी हुई है T R C dot M P online dot G O V dot in पर भी देखा जा सकता है। तो इस प्रकार दोस्तों हम देख सकते हैं कि इस शिक्षक भर्ती प्रक्रिया पर भी कोरोना वायरस का बहुत ही गहरा प्रभाव पड़ रहा है और ये परीक्षा तिथि में कि जो दस्तावेज सत्यापन की डेट थी उनमें परिवर्तन हो चुका है और परीक्षा तिथि जो कि वर्ग तीन से रिलेटेड थी वो भी स्थगित हो ही जाएगी, 100% स्थगित होगी और आगे कोई जो भी डेट आएगी वह पोर्टल पर बता दी जाएगी, आप लोगों को उसके संबंध में जानकारी दे दी जाएगी और इस चैनल के माध्यम से भी आप लोगों को तुरंत सब कुछ पता बता दिया जाएगा। तो दोस्तों इस प्रकार से हम देख सकते हैं कि क्या-क्या परिवर्तन होने जा रहे हैं। तो ये एक महत्वपूर्ण समाचार था, न्यूज़ थी जो कि शिक्षा विभाग से रिलेटेड थी। तो मिलते हैं कोई नई लेटेस्ट न्यूज़ के साथ में, जानकारी के साथ में। स्वस्थ रहें, सुरक्षित रहें। धन्यवाद।